असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब वेलकम बैक टो मैं यूटीब चैनल एक न्यूव वीडियो के साथ मैं आप सब दोस्तों को वेलकम करता हूं आज की इस वीडियो में हम लोग थियोरी ओफ आटोमेटा के लेक्शे नंबर 4 स्टार्ट करने जा रहे हैं तो आई होप कि आप लोग değगों को पहले तक वहाप लोग आप लोग आप लोग मैं 2015 लोग दो चलें आज का लेक्शे नंबर 4 स्टार्ट करते एं उससे पहले डोग अकर वाप लोग को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काईलिक जल्दी से मेरे सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को भी प्रेस कर दें ताके मेरी आलिम वाली जो हर लेटस वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप लोग सबसे पहले मेरी वीडियो को अक्सेस कर सकें. So guys, lecture no.4 में सबसे पहले हम लोग जो topic cover करेंगे, वो है हमारे पास एक पहुत ही important language है, उसकी example दी हुई है उन्होंने, तो वो हमारे पास language है even even. So guys, even even language का मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था, अगर आप लोगों ने लक्षर नमबर थ्री सुना है उसमें मैंने बताया था कि नमबर ओफ एज और नमबर ओफ बी जो है वो इवन होने चाहिए मतलब कि अगर हमारे पास नमबर ओफ एज दू है तो नमबर ओफ भी दू होने चाहिए यहां पर टोटल हमारी जितने भी स्रिट्रिंग है यहां पर हमारे पास यह स्रिट्रिंग है इसमें जो हमारे पास नमबर ओफ एज हैं वो दू है यह एवन है यह भी एवन है अगर यह हमारे पास चार स्रिट्रिंग है चार है कि यह भी एवन है तो जितने भी हमारे पास number of A's है या फिर number of B's है वो even होने चाहिए तो basically इसी को हम लोग जो है वो कहते है even even language So guys इसमें यह चीज़ का आप लोगों ने खिया रखना है अब यहां पर उनने यही basically बताया है कि having even number of A's यानि कि जो number of A's है वो भी even है इसके बाद हमारे पास even even एक language है उसमें हमारे पास जो string है वो एक तो null है उसके बाद डबल A है डबल B वो four times A है डबल A, डबल B और जितनी भी यह so and so four हमारे पास string है its regular expression can be written as तो हमारे पास यह जो language है इसके अगर हम लोग अपनी regular expression लिखना चाहें तो वो कुछ ऐसे है यह आप लोग के सामने जो है वो शो हो रही है इसके मैं highlight कर देता हूँ I hope कि आप लोग को यहाँ पर सामने जो है वो easily show हो रही होगी So guys यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हमारे पास सबसे पहले जो हमारे पास string है वो है null तो null का मैंने regular expression इसका कैसे लिखा है कि हमारे पास यह जो total क्या करते से मैं remove कर देता हूँ हमारे पास यहाँ पे जो total हमारी regular expression जिसे हम लोग आरी बोलते हैं लिख हुई है इस total का जो है वो starry clear हुआ है तो starry का basically मकसर यह है कि यह null हो सकती है इसलिए हमारे पास यह language है इसमें हमारी पहली setting null है वो हम लोग ने इसलिए add किया क्योंकि इस सारी हमारे पास जो RE है regular expression इसका हम लोग ने whole का starry clear हो है क्योंकि यह null भी हो सकती है तो इसलिए के सबसे पहले हम लोग ने अपनी setting में null add किया उसके बाद double A, double A कहां से generate कर रहा है अगर आप लोग यहां से देखें तो यहां से यह जो double A है वो generate हो रहा है इसके बाद double B है, double B हमारे पास यहां से जो हो हो रहा है इसके बाद four times A है तो guys यहां पर हमारे पास double A है यहां पर B हमारे पास double A है plus double B है, इसके उपर भी static है इस whole के उपर भी static है अगर हम लोग इसकी value 2 कर दें तो यहां पर हमारे पास जो हो easily यह four times जो हो generate हो जाएगा जस्ट एक चीज़ का आप लोग ने खिया रखना है यहां पर हमारे पास A, B, A, B यहां से लेके यहां तक, जितनी भी हमारे पास setrings है, यह four strings इसको मा हाइलाइट कर हुँ यह हमारी जो है, वो इस setrings से लेके इस regular expression से लेके यहां तक जो है, वो इस से generate होंगी कोई भी हमारी जो string अब से start हो रही है या बी असे start हो रही है तो ending उसकी a,b या बी असे हो रही है वो इन से generate होगी बाकी सब जो है वो हमारे पास यहां पर जो double a double b है उससे generate होगी बले वो double a हो double b हो यहां फिर four times b हो तो इसका regular expression जो है वो मैंने इसके उपर एक note भी लिखा होगा है कि सबसे पहले जो कि मैंने आलड़ी बता जुगा हूँ कि null setting will be generated by whole start क्योंकि हमारे पास यहां पर मैंने पहले पहले बता दिया कि इसके उपर static था इस वज़र से जो हम लोग ने null setting इसमें add की है तो I hope कि आप लोग को यहां पर जो even even की language है उसकी example थी जो कि काफी important थी वो मैंने आप लोग को clear करवा दिया है तो I hope कि आप लोग को इसकी समझार की होगी इसके बाद यहां पर note है note का हम लोग देख लेते हैं it is important to be clear about the difference of the following regular expressions तो हमारे पास यह जो नीचे R ही है जिसे हम लोग regular expression जिसका नाम है उन्हें ने काया कि इसमें difference है अब यहां पर हमारे पास दो regular expression लिखी हुई है R1 हमारे पास है A steric plus B steric और इसके बाद R2 हमारे पास है A plus B whole steric तो इन दोनों में difference है हलाकि दिखने में यह ऐसे लग रहा है कि इनका शायद मतलब A को लेकिन ऐसा नहीं है R1 का मैं आपको बता दूँ जिसमें A के उपर अलक्स स्टारिक है और B के उपर अलक्स स्टारिक है इसके उपर मैंने ज़्याव यहां पे node generate किया है इससे जो suturing generate होंगी वो कौनसी होगी कि हमारे पास सबसे पहले A steric है और B steric है steric का मतलब मैं पहले तीन लेक्षर में भी आपको बता चुका हूँ कि जिसके उपर steric है वो null हो सकती है तो सबसे पहले इससे generate होने वाली अगर हम दोनों को null कर दें तो हमारे पास जो पहली स्ट्रिंग generate होगी वो null होगी यह चीज़ का आप लोग ने खास क्या रखना है अगर इसके उपर null नहीं है sorry steric नहीं है तो इसे हम लोग null नहीं कर सकते अगर इसके उपर मतलब एक के उपर steric है अगर नहीं है तब हम एक null स्ट्रिंग जोईवर जनेरेट कर सकते हैं लेकिन अगर दोनों के उपर steric नहीं है तो हम लोग null स्ट्रिंग जवर जनेरेट नहीं कर सकते लहाज़ा यहाँ पर दोनों के उपर steric है हम लोग first steric जो हमारी जनेरेट होगी वो null होगी उसके बार बिलफर्ज करें कि मैंने इसको steric ले लिया इसकी मैंने जो है वो power 1 कर दी और इसे null कर दिया इसकी power 1 की है यह generate हो गया इसको null किया था यह वैसे आ गया अब मैं क्या कर रहा हूँ के A steric को null कर रहा हूँ और इसकी power 1 कर रहा हूँ तो हमारे पास B आ गया B को मैंने null कर दिया इसकी power 2 कर दी तू टाइम्स जनरेई हो गया है ऐसे मैंने A को नल किया तो B की power 2 कर दी थो हमारे पास 2 times जो है ये string जनरेट हो गी इसके साथ again हमारे पास 3 times A है अगर मैं इसे नल कर देता हूँ और इसके power 3 कर देता हूं चैरी की तो हमारे पास जो है इसमें अगर आप लोग एक चीज गौर से देखें तो हमारे पास A और B जो है, वो separately generate हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि A और B की जो है, वो concatenation हो रही हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अगर आप लोग देखें, इस से ट्रिंग में के लिए B हैं, इसमें के लिए A हैं, फिर B हैं, नल हो सकती है, इसलिए हमारी जो पहली आएगी, वो null होगी, पहली से ट्रिंग जो generate करेंगे, वो null होगी, तो इसके बाद हमारे पास है, इसका क्या मतलब है, A भी आ सकता है, B भी आ सकता है, और A और B दोनों भी आ सकते हैं, तो यहां पे हमारे पास, अगर मैंने B को नल कि गया, तो A generate हो गया, A को null किया, B generate हो गया, अगर इनके power 1 कर दी, A और B दोनों generate हो गया, इन दोनों की power 1 की, पहले B को generate कर लिया, बाद में A हो गया, मतलब कि A भी आ सकते हैं, और B भी आ सकता है, B को null किया, स्टैरी की power 2 की, तो हमारे पास A जो है, वो टू टाइम्स generate हो गय गया, A को null कर दिया, B की, बाद में स्टैरी के power 2 की, तो B टू टाइम्स आ गया, ऐसे ही जो है वो अगर हम लोग A को टू टाइम्स ले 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 और B वन टाइम्स आ जाए तो, मतलब कि जितनी भी इससे possible settings हैं, वो generate हो रही है, अब इसमें main चीज़ क्या है, A, B अकठ हो रही है, और अगर हम लोग पहली की तरफ देखें तो, यहाँ पहसा नहीं है, यह जस्ट सेपरेट सारे हो रहे हैं, so here, R1 डस नाट जनरेट एनी स्ट्रिंग ओफ को टू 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 जनरेट सच स्ट्रिंग, तो R2 कुछ स्ट्रिंग ऐसे जनरेट कर रही है, जिसमें A और B की concatenation हो रही है, so यह इसमें डिफरेंस था, जो कि मैंने आपको बता दिया, I hope कि इसका भी आपको clear हो गया होगा, इसके बाद guys अगर हम लोग देखें तो, equivalent regular expression, इसकी definition देख लेते हैं, two regular expressions are said to be equivalent if they generate the same language, अगर कोई, दो regular expression हमारे पास है, अगर वो same language generate कर रहे हैं, तो हम उसे हम बोलेंगे equivalent regular expression, इसकी example देखके मजीज दो है, वो आप लोगो समझा जागी, यहाँ पर guys हमारे पास R1 है, A plus B whole steric, और इसके बाद bracket में लिखा हुआ है, double A plus double B, इससे generate होने वाले जितनी भी setrings होगी, उसकी ending double A और double B से होगी, क्योंकि इसके ओपर steric है, यह null हो सकत है, लेकिन यह हमारे पास steric नहीं है, यह लाजमी हर setring में generate होगा, बले हम लोग double A को ले लें, इससे null कर दें, इससे null कर दें, double B को ले लें, तो इस setring की ending होगी, वो double A से यह double B से होगी, ऐसे अगर हम लोग R2 को देखें, इसके ओपर steric है, A plus B whole steric, लेकिन यहाँ पे ending ज जो है, वो generate होगा, प्लस, A plus B whole steric है, ending इसकी double B से होगी है, इसमीन के इसकी भी ending जो है, वो double A या फिर double B से होगी, so, then the both regular expression define the language of strings ending in double A या double B, तो हमारे पास यह दोनों जो regular expression है, वो क्या define कर रही है, कि इसकी जो language है, वो इसकी जो string ending हो रही है, वो double A से या double B से हो रही है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे, कि यह equivalent regular expression है, जो के उपर हमारे पास है, वो basically topic है, इसी चीज़ का topic है, तो यहाँ पर जो हम लोग ने proof कर दिया, कि यह दोनों जो language है, वो equivalent है, क्योंकि यह जो है, वो same language generate कर रही है, इसके बाद guys, note अगर हम लोग देखें, तो अगर आप ल R1 हमारे पास यह है, और R2 यह है then, इसमें इसको plus कर दें, तब भी regular expression है, इसको concatenate कर दें, तब भी regular expression है, और इसके बाद R1 के उपर steric लगा दें, इसके उपर भी whole steric आजागा जागा, तब भी regular expression है, तो यह same जो है, उन्होंने repeat कर दी है, यह आप लोग एक दफ़ा ज़ इसके बाद हमारे पास guys आता है regular language, इसकी definition देख लेते हैं, the language generated by any regular expression, हमारे पास कोई भी regular expression है, जिससे अगर हम लोग कोई भी language generate करें, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, regular language, it is to be noted that, if r1, r2 are regular expression, तो अगर उन्होंने फ़र्ज किया है, कि हमारे पास r1 और r2 जो है, वो regular expression है, corresponding to the language l1, l2, तो l1 और l2 language के लिए हमारे पास जो regular expression अगर r1 और r2 हो, then the language generated by r1 plus r2, हम लोगे ने इसको plus कर दिया, इसको concatenate कर दिया, r1 को r2 से, या फिर r2 को r1 से, और इसके लावा r1 के ओपर steric add कर दिया, या फिर r2 के ओपर steric add कर दिया, same, यही वाली बात आगी, कि यह भी हम लोगे इसे regular language ही कहेंगे, तो यहाँ भी यही same बात ही कि अगर इसको plus कर दें, इसको concatenate कर दें, इसके ओपर steric लगा दें, इसे regular expressions हैं, वो कहते हैं, तो यहाँ भी same वही चीज़ उन्होंने बताई है, repeat करके, नीचे भी अगर आप लोग देखें, तो note में यह लिखा हुए, इसको plus कर दिया, तो इसे क्या करेंगे, यहाँ अपर इनके दिर्माइन union लगा देंगे, same चीज़ है, plus कर दें, concatenate कर दें, और वन के ओपर steric लगा दें, same होगा, कि इसे अगर हम लोगोंने concatenate किया है, L1 और L2 को concatenate कर देंगे, अगर हम लोगोंने R1 के ओपर steric लगा देंगे, R2 के ओपर लगा देंगे, तो L2 के ओपर हम लोग स्टारिक लगा देंगे, same चीज़ जो है, वो बार बार यह वही बता रहे हैं, इसके बाद guys अगर हम लोग example देखें same example में वही चीज रपीट की है if r1 हमारे पास यह है और r2 गी है then the language of settings generated by r1 plus r2 r is also a regular language वही चीज है कि अगर हम लोग इसे plus कर दें या फिर इसके अलावा उना क्या काया है कि इसको concatenate कर दें या फिर इसके ओपर static लगा दें same वही चीज है इसमें कोई जो है वो मारे पास अगर r यह है इसको static कैसे लगाना है r के ओपर static लगा दिया इसके ओपर इस whole के ओपर static लगा दिया तो यह हमारी example जो हो जाएगी तो इसको जास आफ लोगो ने एक दफ़ा पढ़ लेना है यह बार बार सेम वही चीज रिपीट हो रही है यहां से जो है वह हम लोग एक न्यू चीज स्टार्ट करने जा रहे है all finite language are All retiring है यहां पर कोई alphabet है हमारे पास alphabet है जिसमें दो लेटर्स है एमारे पास इसकी जो length of setting है इसकी जो exact quantity है वह हमें पता होनी चाहिए इसमें कितनी है उसे हम बोलते हैं finite अगर हमें exact का नहीं पता last में dotted हैं कि वो continue है उसे हम बोलते हैं infinite तो all infinite language जिसके हमें exact quantity पता हो वो regular है इसके लावा उन्हें यहाँ पर क्या कहा है कि consider the language defined over alphabet हमारे पास है जिसे हम लोगे ने sigma के साथ जो आवर denote किया है a और b दो letters है हमारे पास जो strings length है इसकी वो हमारे पास दो है a और b starting with a उनने क्या कहा है कि इसकी length setting जितनी भी से generate होंगी उसके length दो होनी चाहिए और a से start होनी चाहिए तो हमारे पास language आगई double a एक यह string generate होगी और एक होगी a b अगर हम लोग देखें तो यहां से हम लोग कौन कौन से string generate कर सकते हैं double a भी हो सकती है a b भी हो सकती है इसके बाद double b भी हो सकती है double b हम लोग ने क्यों ने add की क्योंकि double b जो है वो b से start हो रही है लेकिन यहां पर शर्त गिया है कि हम लोग ने वह string generate कर रही है जो A से start हो रही है इसके लावा B, A भी हो सकती है वो भी हम लोग नहीं लिखेंगे क्योंकि वो भी B से start हो रही है जस्ट दो से ट्रिंग यहां पर हमारे पास आएंगी एक तो डबल है और एक हमारे पास आएगी A और B इनको concatenate किया So guys Hence L by definition is a regular language तो इसे हम लोग जो है वो regular language बोलेंगे क्यों बोलेंगे क्योंकि हमारे पास जो इसकी जो length है वो two है वो start यह से हो रही है इसके बाद guys हमारे पास note है It may be noted that if a language contains even thousand words its re may be expressed placing plus between all the words तो उनने कहा है कि अगर हमारे पास एक ऐसी language है जिसमें भले thousand words हो उसको हम लोग ने अगर express करना है regular expression उसको लिखना है तो हम लोग ने just क्या करना है कि उनके द्रमाइन हम लोग ने plus लगा देना है इसके लिए जो है वो हम लोग एक example देख लेते है हमारे पास यह language है यह हमारे पास language है इसमें triple A, double A, B, A, B, A जितने भी हमारे पास settings इसमें है that may be expressed by R, E तो इसकी जो regular expression हम लोग लिखेंगे हम लोग ने सफ़स्वफाल क्या करना है कि इन सब के द्रमाइन हम लोग ने plus add कर दिया तो यह हमारे पास जो है वो इसकी regular expression बन गई which is equivalent to A plus B, A plus B into A plus B तो यह हमारे पास जो है वो यह जो regular expression है यह इसको जो है वो क्या कहते हैं denote कर रही है मतलब कि इससे बनने वाली इससे बनने वाली जितनी भी settings है वो यहाँ पे हमारे पास इस language में है तो basically जो है हमारे जो note है वो भी complete हो जाता है इसके बाद guys हमारा जो है वो finite automaton जिसे हम लोग during दा हमारा जो भी 45 lecture होंगे हमारे उसमें हम लोग इसे जो है वो FA बोलेंगे तो हम लोग basically जो है वो अब एक new topic start करने जा रहे हैं जिसे हम लोग finite automaton यानि के FA कहते हैं उसकी यहाँ पर इन्होंने एक example दी है जो के काफी boring सी है में भी आप लोग को समझना है लेकिन इसके आप लोगोंने attention नहीं लेनी है इसका मजीद जो है वो आप लोगों का नीचे जागे concept के लिए हो जाएगा जिस्ट यहाँ पर इन्होंने क्या करा है कि एक example दी है finite automaton की सो finite automaton किसे कहते हैं यहाँ पर इसका जो है वो मैंने लिख दी है method to represent language using diagram एक ऐसा method है जिससे हम लोग जो है वो diagram के जरीए language को represent करते हैं पहले हम लोग जो है वो यह regular expression use करते थे किसी language को define करने के लिए express करने के लिए हम लोग ने इस language को express करने के लिए हम लोग ने क्या use किया यह वाली regular expression ऐसे guys अगर हम लोग देखें तो finite automaton उसे कहते हैं कि किसी भी language को जो है वो express करने के लिए हम लोग diagram का use करें तो इसका note भी मैंने यह लिखा हुआ कि diagram के through जो हम लोगों ने language को represent करना है so यहाँ पर एक example है example में क्या है हमारे पास 64 boxes है तो यह हमारे पास जो हम एक game board है इसमें total 64 boxes है अब भी नगा क्या है कि there are some pieces of paper इसमें जो हैं वो कुछ paper है pieces of paper है जिसमें कुछ pieces of paper white color के है और कुछ black color के है जो pieces के paper है उसकी जो तदाद है 64 यहां पर इससे कम हो सकती है इसकी जो arrangement है कि हम लोग ने यहां पर white करने है यहां पर यहां पर black करेंगे यहां पर ऐसे black करेंगे यहां पर ऐसे जो भी इसकी arrangement करनी है वो under which these pieces of paper can be placed in the boxes are finite तो हमें इतना बता है कि इसकी जो है वो जितने भी हम लोग इसकी arrangement करेंगे जैसे भी करेंगे इसकी number of pieces की वो finite होगी इसके बाद उनने कहा है कि to start the game one of the arrangement is supposed to be initial arrangement तो उनने कहा है कि हम लोग game को start करने से पहले जो हमारी first arrangement होगी वो यह होगी कि हम लोग किसी भी एक को जो है वो initial stage जो है वो suppose कर लेंगे initial arrangement आफ लोग इसके कह सकते है there is a pair of dice हमारे पास dice होगी जिसमें dice मैंने यहां पर no dad किया है जिसमें हमारे पास जो हम लोग load केलते हुए use करते हैं उसमें हमारे पास एक से लेके 6 number तक होते हैं तो हमारे पास pair है यानि कि 2 dice हमारे पास होगी dad can generate the number 2 to 12 यहां 2 से 12 के लिखा हुआ है क्योंकि हमारे पास अगर 2 dice है अगर हम लोग इसे दोनों dice को पहके तो अगर एक दफा भी एक एक आए तो वो 2 से start होगा तो 2 से 12 तक जाएगा एक में 6 होते हैं और 2 में 12 होगे तो जितने भी नमबर जो होगे वो एक यूनीक अरेजमेंट जो है वो असे करेगी इसके लावा यहां पि उन्हें नीचे का है इस शोज टाट टाटल नमबर ओफ ट्रांजिशन रूल ऑफ अरेजमेंट और फानाइट तो यह जो ट्रांजिशन है इसका जो हो नीचे जाके मैं आप लोगो कंप्लीट जाव स्टाट देरूँगा इसमें just this structure of game can be considered to be a finite automaton तो यह जितना भी उन्होंने एक बक्वास example दी विया है वो यह कह रहे हैं कि इसको हम लोग जो है वो finite automaton जो है वो consider कर सकते हैं तो एक डफा आप लोगोंने readout कर लेना है अगर नहीं समझ लगी तो इस चीज़ की आप लोगोंने टेंशन नहीं लेनी क्योंकि हम finite automaton जिसे हम लोग F.A. बोलते हैं यह बहुत ही जो है वो basic वो क्या कहते हैं उसे detail में जाकर पढ़ने वारे हैं तो इस चीज़ का आप लोगोंने जो है वो परिशान नहीं होना जिस आप लोगोंने एक चीज़ ख्यार रखनी है finite automaton उसे कहते हैं कि हम लोग किसी भी language को express करना हो उसके लिए हम लोग जो है वो diagram यूज करें जस्ट इस चीज़ का आप लोगोंने जो हो याद रखना है इसमें इसके बाद guys हमारे पास जो है वो method 4 है finite automaton का इसमें मारे पास जो है वो कुछ उन्होंने यहाँ पर हमारे पास तकरीबन तीन line जाव लिखी है इसको हम लोग जो हो देख लेते है finite number of states तो हमारे पास जो number of states होंगी एफ़े में वो finite होंगी कि हमें exactly हमारे पास अगर यह example दी हुई है इसमें हमारे पास दो letters है तो हमारे पास जो number of states होंगी वो भी finite बलके दो होंगी अगर हमारे पास example में दो हैं तो हमारे पास जो इसकी states बनेगी वो भी 2 होंगी finite set of input letters हमारे पास जो letters होंगे वो भी finite होंगे इसके बाद transition होंगी वो भी finite होंगी इसमें एक चीज़ का आप लोग ने खास क्या रखना है कि for each state and for each input letter हर एक state और हर एक input letter के लिए जो है वो एक transition होगी जो के show करेगी कि हम लोग जो है वो किस state से कैसे जो है वो एक state से दूसरी state की दरफ जा रहे हैं इस चीज़ का आप लोग ने खास क्या रखना है कि हर एक state और हर एक letter के लिए transition use होगी जो के बताएगी कि हम लोग ने कैसे एक जगा से दूसरी जगा पर move करना है तो finite automaton में एक rule है यह आप लोग ने लाजमी याद रखना है कि हम लोग each state और each input के लिए जो हम लोग transition use करेंगे जो के finite होगी यह हमारे पास example है जिसमें उन्होंने दो letter हमें दी हों है A और B states हमारे पास है x y z where x is an initial state and z is final state तो हमारे पास उन्होंने जो हमें तीन states दी है x y z x हम लोग जो हम उसे as the initial state count कर लेते है initial state क्या होती है final state क्या होती है मैं आगे जाके बताता हूँ आपको इसमें transitions है इसका भी मैं आपको समझा देता हूँ इसकी जो बेहतर आप लोगो समझाएगी वो यहाँ पे मैं जो हम एक्जेंपल के थरूँ आप लोगो बताता हूँ so guys यहाँ पे जो है वो मैंने note कौन सा add किया है transition अगर आप लोगो इसे गोर से देखें और यह वाली जो है वो transition यह सारी same है यह मैंने copy करके वहाँ पे paste की है क्योंकि समझाने के लिए कभी ऊपर जाना पड़ेगा कभी नीचे तो इसलिए मैंने जो है वो इसे यहाँ पे copy कर लिए so guys यहाँ पे हमारे पास transitions है it may be noted that the information of an fa given in previous table can also be depicted by the following diagram called the transition diagram इसे हम लोग जो है वो transition diagram भी बोल सकते है जो के हमारे पास given fa गा है so guys यहाँ पे मैंने note open कर लिए transitions I hope कि आप लोगो को clearly नजर आ रही होंगी add state x हमारे पास यह जो state x है जिसके साथ minus लगा हुआ है जिसके साथ भी minus लगा होगा वो हमारी initial state होगी initial state मिन के starting state इसके बाद हमारे पास जो है जिसके साथ plus लगा होगा वो हमारी final state वोपर जैसे कि बता गया था कि जो हमारी final state है वो एक हो सकती है यहां फिर कोई भी नहीं होगी तो इसलिए जो है अब हमारा यहां से start होगा add state x हमारे पास state x कौन सी है यह वाली जिसे हम लोग initial state बोलते है x reading a तो यह हमारे पास जो यह state x क्या कर रही है reading a यह हमारे पास जो arrow है यह वाल arrow यह वाल arrow इसे हम लोग बोलते हैं transition जो उपस जो मैंने आपको transition का बताया है basically यह जो है वो arrow जो कि एक जगा से दूसरी जगा जा रहे हैं बता रहे हैं कि कहां पर move करना है इसे बीसिकली जो है, भो हम लोग transition बोलते हैं हमारे पास यहाँ पर सबसे पहले क्या हो रहा है कि add state x, हमारे पास जो state x है reading a, तो ये a को read कर रही है ये हमारा arrow जा रहा है है नीचे की तरफ इसे हम बोलते हैं transition a को read कर रही है, go to state z तो यह जा कहां पे रही है यह हमारे पास state z है इस वे जो है वह हम लोगों ने circle के थूज़ है इस सरकल में ने हम लोगों ने इससे define किया हूआ है अब हमारे पास state x पे यह a को read कर रही है और जा कहां पे रही है go to state state z इसके बाद add state x reading b यह transition b है इस B को read कर रही है और जहां कहां पर रही है go to state Y तो यह Y हमारे पास है एक state इसके बाद हमारे पास next है at state Y यह हमारे पास Y है reading A, B go to state Y अब यहां पर A, B को read कर रही है तो हम और जहां कहां पर रही है फिर वहीं से Y के ओपर तो हम लोग क्या करेंगे कि इसके उपर हम लोग ने एक लूप लगाया है इसे भी हम लोग transition ही बोलते हैं यह क्या कर रही है कि A और B को read कर रही है और किस state पे जा रही है y से y के उपर ही इसलिए मैंने यहाँ पे इसके उपर लगा दिया कि y state से A और B को इसने read किया कह पे गही है य को पाल ग़ी तो इसलिए जो है वो Y से Y कne गवर गही है ए और B को रएड़े किया है मैने यह पे इसके olोब लगा लिए इसके वपर लूप जिसे हम लोग ट्रैंशने बोलते हैं इसके बात हमारे पास आ गई at state z तो यहां से हमारे पास z state है reading a, b तो यह भी a, b को read कर रही है and go to state z तो यह भी z को उपर जा रही है तो उसके उपर मैंने loop लगा रही है a और b को read कर रही है I hope कि यहां पे जो हमारे पास transition थी इसकी समझा आगी होगी अगर हम लोग old states को देखें x- हमारे पास यह वाली old state है reading a, a को read करते लिए कर अब पर जा रही है z की दो तो यह a को read करके z की दो जा रही है reading b, b को read करके x- कर रही है y क्यूब पर, तो यह y क्यूब जा रही है अगर हम लोग y को ले इस y को लिए हम लोग लिए भी स्टेट को जो के हमारे final state है इसको अगर हम लोग लें तो A को read करते हुए compass आ रही है A को read करते हुए यह far loop लगा हुआ हुआ है transition जो हमारी z के उपर ही आ रही है B को read करते हुए z के उपर ही है तो यह जो माना जो उपर FA था हमारे पाना से यह जो table है इससे भी थाबित हो गया कि हमारी जो transition diagram है यह same चीज़ बता रही है इसके बाद सबसे last में remark है remark में कहा लिख हुआ है The above transition diagram is an FA accepting the language of strings defined over sigma A or B starting with A it may be noted as this language may be expressed by the regular expression इसमें हम लोगों ने कहा देखना है कि हमारी जो initial state है उससे final state की तरफ जो भी चीज़ आ रही है वो हम लोगों ने इसकी जो है regular expression लिखनी है regular expression लिखने के लिए हम लोग जिस्ट initial state और final state को देख रही है initial state से हमारा जो transition जा रही है वो final state को जा रही है और यहां पे किसको read कर रही है A को तो मैंने starting में A लिख दिया अब Z के ओपर जाके इसको read कर रही है A वो B को तो A भी आ सकता है B भी आ सकता है इसलिए मैंने A प्लस B इसके ओपर जो है वो चैरिक लगा दिया के A अकेला भी आ सकता है B भी आ सकता है अलग से A और B दोनों कठे भी आ सकते है प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और अपने जितने भी जो आपके class 11 के साथ शेयर करना मत बूलिएगा I hope कि आप लोग इसमें मेरी help करेंगे तो अपना बहुत सारा ख्यार रिखिएगा और दौना में याद रिखिएगा Allah Hafiz